नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आपको हम देने वाले हैं। जी हाँ, पेपर लीक की बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि BPSC TRE 3.0 की बहाली चल रही है और उसमें पेपर लीक हुआ है, उसी को लेकर बैठक हुआ है। अब ये तय है कि बहाली रद्द होगी या नहीं होगी, ये पूरा डिसाइड BPSC को करना है। देख सकते हैं कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के प्रश्न पत्र आउट मामले की जांच एसआईटी करेगी। जी हाँ, एसआईटी एक टीम गठित की गई है और उसके जवाब पे BPSC इस परीक्षा की जांच करेगा और जांच होने के बाद ही पता चलेगा कि क्या रिपोर्ट आया। जब रिपोर्ट पॉजिटिव रहेगा या नेगेटिव रहेगा, उसी के आधार पर कहा जा सकता है कि परीक्षा रद्द होगा या क्या होगा। आयोग ने कहा है कि EOU ने परीक्षा समाप्त होने के बाद सूचना दी है। 15 मार्च को आयोजित की गई थी परीक्षा। 8 सदस्यीय टीम को गठन हुआ एसपी वैभव के नेतृत्व में। प्रश्न पत्र आउट होने के मामले में जांच एजेंसी और BPSC आमने सामने हैं। वांछित सूचनाएं प्राप्त होने पर समीक्षा के बाद परीक्षा पर निर्णय होगा, आयोग का ये कहना है। BPSC की दलील है कि जब परीक्षा से पहले कार्रवाई तो पेपर लीक कैसे। ईयू का दावा, 13 को ही प्रश्न पत्र लीक होने की सूचना मिली, 313 पकड़े गए। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं, एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। ये खबर हिंदुस्तान पेपर के मेन पेज पर प्रकाशित किया गया है और पटना से ये खबर प्रकाशित होके आ रही है। <clears throat> देख सकते हैं, शिक्षक बहाली के तीसरे चरण की परीक्षा का प्रश्न पत्र आउट होने के मामले में जांच एजेंसी एयू और BPSC आमने सामने आ गई है। जी हां, पहले इसका EOU ने जांच किया। जांच में हल्का फुल्का कुछ बातें कही गई जो BPSC इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। क्या BPSC का कहना है उसको आगे भी हम अपडेट देते रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे साफ दिखा है कि दो जांच एजेंसी BPSC और ए ई ए EOU और BPSC आमने सामने हैं। जहां EOU ने अपनी शुरुआती जांच के बाद दावा किया है कि तीसरे चरण की परीक्षा का प्रश्न पत्र आउट हो गया है। यानी कि जो जांच एजेंसी है EOU, उसका कहना है कि BPSC का प्रश्न पत्र लीक हुआ है और BPSC का कहना है कि नहीं लीक हुआ है। देखिए, यही कहा जा रहा है कि वहीं BPSC ने इसे सिरे से खारिज कर दिया है। अब दोनों में मतभेद है, जैसा कि आपको एक बार और देखने को मिला होगा जब BPSC और शिक्षा विभाग आमने सामने था। अब यहाँ पे EOU और BPSC आमने सामने हैं। दोनों की अपनी अपनी दलीलें हैं, क्योंकि ठोस सबूत नहीं रहने के कारण BPSC इसको सबूत नहीं मान रही है। कह रही है कि इससे और अधिक सबूत होना चाहिए तभी हम कुछ कर सकते हैं।
BPSC ने इस मामले में आर्थिक अपराध इकाई से साक्ष्य मांगा है, जिसे आप कह सकते हैं EOU। आयोग ने जांच एजेंसी को परीक्षा शुरू होने के पूर्व प्रश्न पत्र और उत्तर लीक होने संबंधी ठोस साक्ष्य देने को कहा है। यानी कि BPSC ने EOU को कहा है कि परीक्षा से पूर्व जो प्रश्न पत्र लीक हुआ है उसकी जानकारी हमें दीजिए और उसका उत्तर जो लीक हुआ है उसका आंसर भी हमें आप जानकारी दीजिए। आयोग ने कहा है कि ठोस साक्ष्य और वांछित सूचनाएं प्राप्त होने पर समीक्षा के बाद परीक्षा पर निर्णय लिया जाएगा। यानी कि उनका कहना है कि अगर आप ठोस सबूत देते हैं तो उस पर हम जांच करेंगे, जो सूचनाएं आप दीजिएगा, इन्फॉर्मेशन दीजिएगा, उस पर हम जांच करेंगे और देखेंगे कि इसमें कितनी सच्चाई है। जो सच्चाई आएगी उसी के आधार पर <coughs> हम निर्णय लेंगे कि परीक्षा रद्द करें या नहीं करें। इधर प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में रविवार को EOU द्वारा आयोग को प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया है, जो यहाँ पे देख सकते हैं। और भी अपडेट है वो दे देते हैं, देख सकते हैं। जो एसआईटी गठित किया गया है यहाँ पे देख सकते हैं। <clears throat> आयोग ने कहा है कि EOU ने परीक्षा समाप्त होने के बाद सूचना दी है। ये किसका कहना है? तो BPSC का कहना है कि परीक्षा समाप्त होने के बाद हमें AU report दी है। 15 मार्च को आयोजित की गई थी परीक्षा। 8 सदस्यीय टीम का गठन हुआ है एसपी वैभव के नेतृत्व में। जो एसआईटी गठित हुआ है उसमें 8 लोग हैं। इधर क्या डाउट है? तो प्रश्न पत्र आउट होने के मामले में जांच एजेंसी और BPSC आमने सामने है। जी हाँ, दो एजेंसी हमने आपको पहले ही जिक्र कर दिया है कि EOU और BPSC आमने सामने है। वांछित सूचनाएं प्राप्त होने पर समीक्षा के बाद परीक्षा पर निर्णय लेगा, ये आयोग का कहना है कि जो भी सूचनाएं आप प्राप्त करेंगे या देंगे हमें, उसके बाद हम जांच करेंगे, उसके बाद ही टीम गठित करेंगे। हालांकि आयोग को कहना है कि 15 मार्च को परीक्षा प्रारंभ पूर्व होने के पूर्व प्रश्न पत्र लीक होने का मानक साक्ष्य इस प्रतिवेदन में नहीं है। इस बीच पूरे प्रकरण की विशेष जांच के लिए AU ने एसपी वैभव शर्मा के नेतृत्व में 8 सदस्यीय एसआईटी का गठन किया है। इसमें एक एसएसपी, 3 डीएसपी और 3 इंस्पेक्टर को रखा गया है। यानी कि बड़े स्तर पर इसकी जांच हो रही है, क्योंकि जितने भी हैं सब अधिकारी हैं। क्या है देख सकते हैं कि एक एस एक एसएसपी हैं, 3 डीएसपी हैं और 3 इंस्पेक्टर हैं। तो 3 3 6 1 7 1 कोई और होंगे, एक एसपी होंगे। AU के एडीजी नैयर हसनैन खान ने एसआईटी के गठन का आदेश जारी कर दिया है। अब देखिए BPSC का दलील क्या है वो हम देख सकते हैं। BPSC का दलील और EOU का दलील।
BPSC के अनुसार EOU ने अपने प्रतिवेदन में कहा है कि 15 मार्च को सुबह 5 बजे ही हजारीबाग में कई स्थानों पर उत्तर रटने के लिए सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थियों को एकत्रित होने की सूचना पर छापेमारी की गई। यानी कि उनको कहीं से ये सूचना मिली कि इस जगह पे बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी मौजूद हैं। जब पुलिस को इसको खबर मिली तो पुलिस घटनास्थल पर गई, वहाँ पे छापेमारी किया, जिसमें mobile, laptop, printer, pen drive बरामद हुए। आयोग को प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में सूचना अपराह्न दो तीस बजे दी गई। इसके पूर्व 12 बजे प्रथम पाली की परीक्षा समाप्त हो चुकी थी और द्वितीय पाली की परीक्षा दो तीस बजे प्रारंभ हो गई थी। ऐसे में पेपर लीक को कैसे सही माना जाएगा, ये BPSC का कहना है। वहाँ EOU का दावा है कि 13 को ही प्रश्न पत्र लीक होने की सूचना मिली, 313 पकड़े गए। EOU की ओर से शुक्रवार को जारी विज्ञप्ति में बताया गया कि पेपर लीक की सूचना 13 मार्च को मिली। पटना के कुम्हारा इलाके में एक अज्ञात को पकड़ा गया। वहीं 14 मार्च को एक पेन ड्राइव मिला। 15 मार्च को सुबह 5 बजे छापेमारी की गई। लगभग 270 अभ्यर्थियों को पकड़ा गया। ये अभ्यर्थी उत्तर को याद कर रहे थे। वहीं परीक्षा समाप्ति के बाद आयोग को 2:30 बजे सूचना दी गई। इसी वजह से प्रश्न पत्र लीक को साजिश बताया जा रहा है। अब तक इस मामले में 313 पकड़े जा चुके हैं। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आता है तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।